कोठे में जन्मी खूबसूरत सिंगर, यहीं से सीखा संगीत और बनी बॉलीवुड की पहली सुरों की मल्लिका, तीन बार रचाई शादी। मुंबई, तारांकन आज से सौ साल पहले के भारत में मनोरंजन के साधन दूसरे थे। अमीर लोगों के लिए नाच और गाना देखने का कोठा एकमात्र साधन हुआ करता था। लेकिन धीरे धीरे कोठों की प्रसिद्धि घटने लगी और फ़िल्मों ने मनोरंजन की ज़िम्मेदारी उठा ली। समय बीता और साधन बदले फ़िल्मों का माध्यम सशक्त होने लगा। फिर फ़िल्मों में कहानी के साथ गाना और नाच की भी अहम भूमिका होने लगी। 1930 के दशक में भारत में क्रांति की आग जल रही थी, ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ जंग छिड़ी थी। इसी दौर में फ़िल्मों का व्यापार भी अपने शबाब पर आने लगा। एक महिला संगीतकार ने भी फिल्मी दुनिया में अपनी एंट्री ली। ये संगीतकार बला की खूबसूरत थी और बचपन से ही कोठे में संगीत की तालीम ले चुकी थी। कोठे में ही इनका जन्म हुआ था। इस महिला संगीतकार ने अपनी कला का ऐसा बीज बोया जो आज सौ साल भी हरभरा पेड़ बनकर लहरा रहा है। बॉलीवुड की इस पहली महिला संगीतकार का नाती आज सुपरस्टार है। अब तक तो आप जान ही गए होंगे कि हम बात कर रहे हैं जद्दनबाई की। जद्दनबाई सुरों की मल्लिका थी। जब कोठे पर उनकी महफिल लगती तो बड़े बड़े लोग अपनी सुध भूल जाते थे। सुरों की इस मल्लिका की दीवानगी में जमींदार अपनी जायदाद लुटाने को भी तैयार रहते थे। साल अठारह सौ बानवे को बनारस की दलीपबाई तबायफ के कोठे में जन्मी जद्दनबाई का बचपन संगीत की महफिलों में बीतने लगा। यहीं से संगीत की शिक्षा और सुरों की साधना शुरू हुई। बचपन से ही संगीत की तालीम और तहजीब के बीच बड़ी हुई जद्दनबाई ने भी सुरों की मल्लिका बनने का फैसला लिया। इसके बाद खुद भी गाने लगी। जद्दनबाई सुरों की मल्लिका थी। जब कोठे पर उनकी महफिल लगती तो बड़े बड़े लोग अपनी सुध भूल जाते थे। सुरों की इस मल्लिका की दीवानगी में जमींदार अपनी जायदाद लुटाने को भी तैयार रहते थे। साल अठारह सौ बानवे को बनारस की दलीपबाई तबायफ के कोठे में जन्मी जद्दनबाई का बचपन संगीत की महफिलों में बीतने लगा। यहीं से संगीत की शिक्षा और सुरों की साधना शुरू हुई। बचपन से ही संगीत की तालीम और तहजीब के बीच बड़ी हुई जद्दनबाई ने भी सुरों की मल्लिका बनने का फैसला लिया। इसके बाद खुद भी गाने लगी। चंद सालों में जद्दनबाई मशहूर सिंगर बन गईं। जद्दनबाई की गायकी के हज़ारों लोग दीवाने हो गए। अमीर लोग अपनी अपनी जागीरों से मन बहलाने जद्दनबाई के यहाँ आया करते थे। जद्दनबाई जब जवानी में प्रवेश करने लगी तो उनकी महफिलें हिट होती रहीं। इसके बाद लगातार प्रसिद्धि बढ़ गई। फ़िल्मों की दुनिया भी लगातार पैर पसार रही थी। जद्दनबाई ने भी फ़िल्मों का रास्ता तय करने का फैसला लिया। चंद सालों में जद्दनबाई मशहूर सिंगर बन गईं। जद्दनबाई की गायकी के हज़ारों लोग दीवाने हो गए। अमीर लोग अपनी अपनी जागीरों से मन बहलाने जद्दनबाई के यहाँ आया करते थे। जद्दनबाई जब जवानी में प्रवेश करने लगी तो उनकी महफिलें हिट होती रहीं।
इसके बाद लगातार प्रसिद्धि बढ़ गई। फ़िल्मों की दुनिया भी लगातार पैर पसार रही थी। जद्दनबाई ने भी फ़िल्मों का रास्ता तय करने का फैसला लिया। साल 1935 में रिलीज़ हुई फ़िल्म तलाश है हक में गानों को कंपोज किया और खुद ही आवाज़ दी। यही वो साल था जब बॉलीवुड को पहली महिला संगीत कंपोजर बन गई। जद्दनबाई ने खुद की म्यूज़िक कंपनी खोल ली। साल 1936 में फ़िल्म हृदय मंथन, 1937, मोती का हार और उन्नीस सौ उनचास में दरोगा जी जैसी फ़िल्मों में संगीत दिया। साल 1935 में रिलीज़ हुई फ़िल्म तलाश है हक में गानों को कंपोज किया और खुद ही आवाज़ दी। यही वो साल था जब बॉलीवुड को पहली महिला संगीत कंपोजर बन गई। जद्दनबाई ने खुद की म्यूज़िक कंपनी खोल ली। साल 1936 में फ़िल्म हृदय मंथन, 1937, मोती का हार और उन्नीस सौ उनचास में दरोगा जी जैसी फ़िल्मों में संगीत दिया। जद्दनबाई का जलवा फिल्मी दुनिया में भी चलने लगा। तारांकन जद्दनबाई की दीवानगी लोगों के सिर चढ़कर बोलती थी। दूर दराज से अमीर लोग जद्दनबाई से शादी का सपना लिए आते और सुरों का पान कर निराश लौट जाते। जद्दनबाई ने पहली शादी नरोत्तम से हुई। पहली शादी से जद्दनबाई को बेटा अख्तर हुसैन हुआ, लेकिन कुछ दिनों बाद ही नरोत्तम भाग गए और फिर कभी नहीं लौटे। इसके बाद जद्दनबाई ने दूसरी शादी कोठे पर सारंगी बजाने वाले मियां खान से की। इस शादी से जद्दनबाई को दूसरा बेटा अनवर खान पैदा हुआ, लेकिन जद्दनबाई की दूसरी शादी भी टूट गई और रईस मोहन बाबू से तीसरी शादी रचाई। इस शादी से बेटी नरगिस का जन्म हुआ। नरगिस
जो आगे चलकर बॉलीवुड की सुपरस्टार बनी और उनकी दीवानगी हर हीरो के लिए मशहूर रही। नरगिस ने अभिनेता सुनील दत्त से शादी की और संजय दत्त हुए। जद्दनबाई का नाती संजय दत्त आज बॉलीवुड के सुपरस्टार है। जद्दनबाई का निधन 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हो गया। आज भी जद्दनबाई के नाम की महफिलों के किस्से याद करते हैं।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें, इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।